तो मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल SKM study के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो प्यारे बच्चों, आपके डिमांड के बाद मैथ के अनसॉल्व पेपर्स का सल्यूशन 2021-22 का लेकर हाजिर हो गए हैं। जिन बच्चों को जिले में टॉप करना है, यूपी टॉप करना है, आप प्यारे बच्चों क्या करोगे, अनसॉल्व पेपर्स का सल्यूशन दो साल के अगर आप कर लेते हो तो निश्चित रूप से आप मैथ में 90 प्लस स्कोर कर पाओगे। तो अगर आप 2021-22 के अनसॉल्व पेपर्स का सल्यूशन परचेज करना चाहते हैं और सभी सब्जेक्टों का परचेज करना चाहते हैं, मात्र आपको 10 सेट मिलेंगे हर सब्जेक्ट में, ठीक। अगर एक सब्जेक्ट परचेज करेंगे तीस रुपये लगेगा और सारे सब्जेक्ट परचेज करेंगे तो मात्र अस्सी रुपये में आपको परचेज करना होगा। तो जो बच्चे एग्जाम में अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के दो साल के पेपर्स को सॉल्व करें और एग्जाम में अच्छा नंबर ले आ पाएंगे। देख रहे हैं ना, पूरे यूपी बोर्ड की कॉपी में पूरा सॉल्यूशन किया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक। आपको इस तरीके से दस सेट मिलेंगे, ठीक। अगर इन दसों सेटों को आप सॉल्व कर लेते हैं तो एग्जाम में मज़ा आ जाएगा दोस्तों, ठीक है, मज़ा आ जाएगा एग्जाम में। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, किसी एक सेट को उठाते हैं। देखो यूपी एमएसपी का भी मॉडल पेपर सॉल्व किया गया है जो कि यहाँ पर है। तो चलिए अब हम एक पेपर कोई भी अच्छा उठाते हैं जो कि एकदम ज़बरदस्त पेपर हो दोस्तों, ठीक है, और उसी को सॉल्व करेंगे। ये लेते हैं, ठीक, एफ जेड, ये वाला पेपर्स को सॉल्व करेंगे, बाकी साइड में रखते हैं। तो जो बच्चे एग्जाम में अच्छा नंबर ले आना चाहते हैं, हमारे दो साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को इस समय डिस्काउंट चल रहा है, ऑफर चल रहा है, अस्सी रुपये में सारे सब्जेक्ट आप परचेज कर सकते हैं। ये हमारे इसी नंबर पे गूगल पे करने के बाद इसी नंबर पे आपको व्हाट्सअप कर देना है स्क्रीनशॉट, उसके बाद आपको सारा Pdf आपको व्हाट्सअप पर मिलेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बिना किसी देरी के, इन सबको थोड़ा साइड में रखते हैं और हम लोग अपने यात्रा की ओर पूरे सल्यूशन दिखाएंगे इस वीडियो में। फुल सल्यूशन होगा दोस्तों, ठीक है, और यूपी बोर्ड की कॉपी में होगा, जो कि आपको बोर्ड एग्जाम में जो कॉपी मिलने वाली है वही कॉपी आपको यहाँ पर हम दिखा रहे हैं, ठीक, और उसी कॉपी में पूरा सल्यूशन हम कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, एग्जाम में आप बैठोगे तो इस तरीके से आपको बोर्ड कॉपी मिलेगी और ऐसे आपका पेपर मिलेगा, ठीक है।
ये सारे देख रहे हैं, हमारे पास ढेर सारे पेपर्स हैं, जीव विज्ञान के हैं, सामान्य हिंदी के हैं, रसायन विज्ञान के हैं, ये रसायन विज्ञान ढेर सारे पेपर्स हैं। यही पेपर आपको देखने को मिलेगा बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। अब हम इस पेपर्स को सॉल्व करेंगे। उससे पहले कुछ ये बता दें आपको कि यहाँ पे ये जो बोर्ड पेपर है इसमें आप भरेंगे कैसे, तो देखिए यहाँ पर आपको रोल नंबर भरना पड़ेगा प्यारे बच्चों यहाँ पे, ठीक है। दस अंक का रोल नंबर, जैसे हम एक पे मॉडल पेपर ले लेते हैं, आपको दिखा देते हैं कैसे भरना है। देखिए ये मैंने ऑलरेडी भर के यहाँ पे रखा हुआ है, तो यहाँ पे दस अंक का रोल नंबर मिलेगा आपको 2022 में। यहाँ पे रोल नंबर लिखना है, फिर शब्दों में दो तीन दो पाँच दो तीन पाँच चार पाँच शून्य शब्दों में लिखना है, फिर विषय सामान्य हिंदी लिखना है, ओके। फिर आपको प्रश्न पत्र यहाँ पे सभी प्रश्न कॉपियों में आपको यहाँ पे केवल प्रश्न पत्र लिखना है, ठीक। फिर यहाँ संकेतांक जो भी होगा आपका संकेतांक यही डालना। संकेतांक कहाँ से मिलेगा, तो आपको संकेतांक यहाँ पर ऐसे मिलेगा दोस्तों, ठीक। जैसे देखिए मैथ का है 2019 की, ये वाला जो संकेतांक है यही वाला संकेतांक इस बॉक्स में हम लोग लिखते हैं, ठीक। ऐसे देखो 2021 का भी है, ये वाला संकेतांक यहीं पे लिखते हैं। और दिन आपका जो भी होगा यहाँ पे डाल देना, परीक्षा तिथि लिखना, डैश करके पाली द्वितीय पाली में आपकी परीक्षा होती है। केंद्र का नाम सर्वोदय शिक्षा सदन, मतलब जो भी जिस केंद्र में आप परीक्षा दे रहे हैं उसी केंद्र का नाम यहाँ पे लिख देना है। अब आगे देखिए प्यारे बच्चों, पेपर्स को खोलते हैं और ये रहा आपके पूरे पेपर्स का सोल्यूशन। अब दिखाएंगे हम आपको धीरे धीरे एक एक पॉइंट करके। ये ऑप्शनल हैं, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है, ठीक। शुरू के क्वेश्चन एमसीक्यू होते हैं। देखिए tan inverse under root three minus sec inverse minus two का मान बराबर है, इसमें इसका मान कौन सा होगा, तो इसका मान होगा दोस्तों पाई बाई थ्री, यानी ये वाला आंसर सही है, तो इसमें यही आंसर होगा आपका। फिर, फिर दूसरा क्वेश्चन है, मान लीजिए कि समुच्चय एन में आर इज इक्वल टू मझला कोष्टक A comma B such that A बराबर B minus two comma B is greater than six द्वारा परिभाषित फलन। अब इसमें ये परिभाषित फलन two comma four belongs to R, three comma eight belongs to R, eight comma six belongs to R and six comma eight belongs to R. तो इसमें जो सही ऑप्शन है वो चौथा नंबर है, six comma eight belongs to. फिर देखिए आगे, अब यहाँ पे हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। ये देखिए तीन गुणे तीन, अब ये सारा क्वेश्चन इसका यहाँ पे लिखा हुआ है तीन गुणे तीन कोड के ऐसे आव्यूह की कुल संख्या कितनी होगी जबकि प्रत्येक प्रविष्टि जीरो या एक है। तो याद रखना दोस्तों इसकी जीरो या एक पर जो है पाँच सौ बारह आएगा, ठीक। फिर अगला है देखिए कौन सा फलन x बराबर वन पर अवकलनीय नहीं है, तो एफ एफ एक्स बराबर mod of x minus one पर अवकलनीय नहीं है, ओके। चलिए अब आगे बढ़ेंगे हम, इसी के साथ थोड़ा आगे बढ़ते हैं।
और यहाँ पर देखिए फिर ये हमारा है आ, ये भुजा में तीन प्रतिशत वृद्धि के कारण भुजा एक्स सेंटीमीटर के घन के आयतन में सन्निकट परिवर्तन। ये दोस्तों अवकलन के अनुप्रयोग है, चैप्टर नंबर सिक्स आप देखेंगे उसी का क्वेश्चन है। तो इसका जो सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो नौ x cube into centimetre cube. अब आ जाते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है हमारा, जरा ध्यान देना प्यारे बच्चों, second number question. Second number question में निम्नलिखित सभी खंड को करें। पहला है integration of d x by one plus tan x का मान बताइए। तो इसे जब सॉल्व करोगे तो ये कुछ ऐसे आएगा, यानी यहाँ पे क्या करेंगे प्यारे बच्चों, जरा ध्यान देना। इस चीज़ को हम टेन टेन एक्स को लिख सकते हैं साइन बटे कास, और उसका एलसीएम लेंगे तो कास ऊपर जाएगा, cos x plus sine x, ठीक। फिर क्या करेंगे, दो से गुणा करेंगे ऊपर, दो से भाग करेंगे। फिर करने के बाद हमें क्या करना है, इसमें ज़रा ध्यान देना प्यारे बच्चों, इसमें हमें जैसे टू कास एक्स था तो उसमें कास एक्स एक यहाँ लिख दिया, एक यहाँ लिख दिया और साइन जोड़ दिया, साइन घटा दिया। तो इस तरीके से दो जोड़े बन गए, एक साइन एक्स प्लस कास और plus cos x minus sine x. ऊपर दो पद है, दो पदों को अलग अलग करेंगे तो इसके भी नीचे ये लिख दिए और प्लस इसके भी नीचे ये लिख दिए और समाकलन एक बटे दो डी एक्स का गुणा इन दोनों में कर दिया, ये आ जाएगा, ठीक। फिर आगे देखिए ये कट जाएगा तो यहाँ वन डी एक्स आ जाएगा। फिर यहाँ पे अलग अलग करेंगे, इसको जो है सॉल्व करेंगे, यानी समाकलन का रूल जब लगाओगे तो इतने का अवकलन करते हैं तो ये मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से यहाँ पे ये आंसर हमें प्राप्त हो जाएगा। अब आगे देखिए प्यारे बच्चों, अब हम दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। दूसरे का ख, दूसरे का जो ख है हमारा, जरा ध्यान देना, ये है वक्र y square four x comma y h एवं रेखा y बराबर थ्री से घिरे रेखा का क्षेत्रफल, ठीक है। तो यहाँ पे घिरे रेखा का क्षेत्रफल का ये जो सूत्र है, जरा ध्यान देना, ठीक। इस तरीके से इसे जब सॉल्व करोगे तो ये मिलेगा। अब देखिए प्यारे बच्चों, हम आपके कम से कम समय में पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कराना चाहेंगे, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, ठीक। और याद करिए बहुत ही सरल विधि से ये पूरा सॉल्यूशन किया हुआ है। तो ये हमारे दूसरे का ख का उत्तर है। अब आ जाते हैं दूसरे के ग में, जरा ध्यान देना। अब आ जाते हैं दूसरे के ग में, ये वाला क्वेश्चन, अवकलन समीकरण d y by d x बराबर x plus one by y minus two y is not equal to two का व्यापक हल। तो यहाँ देखिए इसका पूरा सोल्यूशन ये पूरा किया गया, फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसमें क्या किया गया प्यारे बच्चों, तिर्यक गुणा किया गया है, ठीक है। और तिर्यक गुणा करने के बाद इसका समाकलन लेंगे तो ये इतना आएगा, इसका समाकलन लेंगे तो इतना आएगा, और इस तरीके से हल करके आंसर आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही सरल शब्दों में ये समझाया गया है।
लिखा गया है। तो हम अगर पूरा समझाएंगे तो प्यारे बच्चों एक से डेढ़ घंटे का समय लगेगा। तो हम सोचते हैं कि आपको क्वेश्चन दिखाएं और उसके आंसर्स को आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि आप पढ़ चुके होंगे ये सब, ठीक है। मैथ वाले स्टूडेंट तो पढ़ चुके होंगे। अब उनको क्वेश्चन देखना है कि ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आने वाले हैं 2023 के एग्जाम में, इसलिए आपसे अनुरोध है कि सभी क्वेश्चन पर आप निगाह लगाए रखिए, एग्जाम में आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला। फिर दूसरे का घ की अगर बात करें तो इसके बीच का कोण निकालना है और ये वेक्टर ए मान लेते हैं, ये वेक्टर बी मान लेते हैं। फिर यहाँ पे कोण के लिए कॉस थीटा बराबर vector A dot vector B बटे mod of vector A into mod of vector B, A vector A vector B की वैल्यू रखेंगे और इस तरीके से हल करेंगे, ये आंसर आ जाएगा। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर आ जाते हैं अंगा नंबर क्वेश्चन का। दोस्तों अंगा है, यदि ए तथा बी दोनों स्वतंत्र हैं जहाँ तो पी ए बराबर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए बराबर जीरो दशमलव तीन कामा प्रोबेबिलिटी ऑफ बी बराबर जीरो दशमलव छः हो तो प्रोबेबिलिटी ऑफ A intersection B का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए प्रोबेबिलिटी ऑफ ए की वैल्यू इतनी है, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी की वैल्यू जब ए और बी स्वतंत्र होते हैं तो probability of A probability of B की वैल्यू रखेंगे और यहाँ पे आ जाएगा, ठीक। इसके बाद निम्नलिखित में सभी खंडों को कीजिए और ये देखिए तीसरे का तीसरा नंबर आपको क्वेश्चन दिखाते हैं प्यारे बच्चों, ज़रा ध्यान देना। सिद्ध कीजिए कि पूर्णांकों के समुच्चय जेड में आर बराबर A comma B such that two comma A comma N बीस को विभाजित करती है द्वारा प्रदत्त संबंध एक तुल्यता संबंध है। और इस तरीके से हम इसे हल करेंगे तो ज़रा देखिए क्या मिलेगा। इस तरीके से हल करेंगे दोस्तों, ये यहाँ पे हल हुआ है, फिर यहाँ पे हल हुआ है, ठीक। ये पूरा क्वेश्चन का हल है, फटाफट आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हो। फिर आ जाते हैं तीसरे के ख में ए बराबर आव्यूह एक दो चार दो को दिखाइए कि मॉड ऑफ टू ए बराबर फोर मॉड ऑफ ए। ये आपका आव्यूह का क्वेश्चन है और प्रश्नावली का क्वेश्चन है दोस्तों। तो ये रहा आपका क्वेश्चन और उसका आंसर, ठीक। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे सभी बच्चे, आगे बढ़ेंगे। अब आ जाते हैं तीसरे के ग में। तीसरे के ग में ये अवकलन करना है प्यारे बच्चों। यहाँ पे करा एक्स के सापेक्ष एक्स पावर साइन एक्स का अवकलन गुणांक कीजिए। तो देखो जब ऐसे फलन की घात फलन आ जाए तो इससे हम कहते हैं कि y बराबर एक्स पावर साइन एक्स और दोनों पक्षों का लाग लेंगे पहले, क्योंकि फलन की घात फलन है इसलिए दोनों पक्षों का लाग लेंगे। तो लाग लेंगे तो लाग ऑफ वाई बराबर log of x power sine x, यहाँ पे लाग एम के पावर एन का सूत्र लगाएंगे तो साइन एक्स बगल में आ जाएगा, तो sine x into log of x होगा। अब देखो दो फलन आ गए, अब दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे differentiating with respect to x, यानी दोनों पक्षों का अवकलन करने पर अवकलन करेंगे तो d d x of log y बराबर d d x of sine x into log log x, ठीक। अब यहाँ वाई है यहाँ एक्स है तो डी वाई से गुणा डी वाई से भाग करेंगे, ठीक। और d d y d d y log y बराबर one upon y d y by d x हो जाएगा। यहाँ पे पहला फलन दूसरे फलन का अवकलन यानी वन अपान एक्स धन दूसरा फलन पहले फलन का अवकलन सूत्र लगाएंगे ये आ जाएगा। उसके बाद इधर हल करते हैं तो यहाँ पे ये आंसर हमें मिल जाता है। फिर आ जाते हैं तीसरे के घ में।
तीसरे घ है क्वेश्चन, किस अंतराल में फलन एफ एक्स बराबर x square minus four x plus six Vardhaman है, तो एक्स के सापेक्ष इसका अवकलन करेंगे एफ डैश एक्स बराबर जीरो आ जाएगा और एफ डैश एक्स की वैल्यू यहाँ पे जीरो रखोगे तो एक्स बराबर जीरो, यानी फलन एफ एक्स बराबर, जरा ध्यान देना, एफ एक्स बराबर एफ एक्स अंतराल टू कामा अनंत पे एक वर्धमान फलन होगा। ठीक है, अब आ जाते हैं आगे चौथे नंबर में। प्यारे बच्चों चौथा नंबर हमारा जो क्वेश्चन ये है, चौथा नंबर क्वेश्चन को आपको हम पेपर्स में भी दिखा देते हैं। ठीक है, ये रहा आपके 2022 का पेपर और 2022 के पेपर का दो नंबर का क्वेश्चन, सभी खंड करना अनिवार्य है। चौथे नंबर में integration of d x by x square plus two x plus two का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे इसका समाकलन निकालना है प्यारे बच्चों, समाकलन निकालोगे ना तो यहाँ पे इसका पूर्ण वर्ग करोगे तो आ जाएगा एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस वन, और यहाँ पे सूत्र लगाओगे tan integration of one upon x square plus a square d x का, तो हो जाएगा integration of one upon x square plus a square d x बराबर tan inverse x by a plus c, तो यहाँ पर tan inverse x plus c हो गया। ओके, अब देखिए आगे, अब आ जाइए चौथे का ख में। चौथे का ख का अगर हल करेंगे, बिंदुओं माइनस दो कामा चार कामा माइनस पाँच और एक कामा दो का मिलाने वाली रेखा के दिक को साइन ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे दिक को साइन यहाँ पे देखिए सॉल्यूशन किया गया, फटाफट आप स्क्रीनशॉट लेंगे। ए बी निकाला है, ए बी निकालने के बाद यहाँ पे दिक को साइन निकाला है। ठीक, ये आपके ये आपके वेक्टर के बाद का जो चैप्टर है उसी चैप्टर का ये क्वेश्चन है। ठीक, त्रिविम ज्यामिति का। अब आगे देखिए घ नंबर है रैखिक प्रोग्रामिंग का क्वेश्चन, निम्नलिखित अवरोध के अंतर्गत z बराबर थ्री एक्स प्लस नाइन का न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए। X plus three y is less or equal to six comma x plus y is greater or equal to ten comma x is less or equal to y comma x is greater or equal to naught comma y is greater or equal to zero. अग्र अंक अग्रांकित आकृति में छायांकित रेखा, तो इसको जो हल करेंगे ना ये दोनों, पहले तो हम लेस देन हटा के बराबर लगाते हैं प्यारे बच्चों, लेस देन हटा के बराबर लगाएंगे और इस तरीके से इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से मिलेगा हमें ना, ये ग्राफ मिलेगा और ये मिलेगा। ओके, तो ये है हमारा सोल्यूशन, इसका न्यूनतम मान साठ होगा। तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। अब आ जाते हैं चौथे के घ में, जरा ध्यान देना। तो प्यारे बच्चों चौथे का घ है, एक परिवार में दो बच्चे हैं, इनमें कम से कम एक बच्चा लड़का हो तो दोनों बच्चों के लड़का होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। और यहाँ पर ये देखिए पूरा सोल्यूशन किया गया, फटाफट आप स्क्रीनशॉट लेंगे, आगे बढ़ेंगे अब। ठीक, स्क्रीनशॉट लीजिए सभी बच्चे। और फिर यहाँ पे ये देखिए यहाँ तक सोल्यूशन है। आपको प्यारे बच्चों क्या करना है, केवल स्क्रीनशॉट लेना है और इसको याद कर लेना है कि ये क्वेश्चन 2023 के एग्जाम में आना ही आना है, याद रखना प्यारे बच्चों। गणित तो सेम टू सेम रहता है, बस उसके अंक बदले रहते हैं। अगला, निम्नलिखित में किन्हीं पांच खंडों को हल कीजिए। यदि पी एक्स बराबर एक्स के समस्त समुच्चयों का समुच्चय है जहां x is not equal to five एवं संबंध आर कामा पी एक्स पर इस प्रकार परिभाषित है कि ए रिलेटेड बी यदि और केवल यदि ए सबसेट बी हैं, सिद्ध कीजिए आर तुल्यता संबंध है। तो यहाँ पर देखिए ये पूरा तुल्यता संबंध लिखा हुआ है। ओके, स्क्रीनशॉट लेंगे और ये है, ये एग्जाम्पल का क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, ठीक। अब देखिए आगे पांचवें का ख है, यदि ए बराबर इतना है तो सिद्ध कीजिए A cube minus six A square plus seven A plus two I बराबर जीरो, ठीक। तो यहाँ पर ए स्क्वायर ए और ये दो बार गुणा करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक। उसके बाद इसका गुणा ए स्क्वायर में ए का गुणा करोगे तो ये मिल जाएगा। फिर इसका लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, जरा ध्यान देना, लेफ्ट हैंड साइड में ए क्यूब की वैल्यू रखेंगे, सिक्स ए स्क्वायर की वैल्यू रखेंगे, प्लस सेवन ए की वैल्यू रखेंगे, प्लस टू आई की वैल्यू रखेंगे। फिर इसको हल करेंगे तो प्यारे बच्चों ये मिलेगा जीरो जीरो, ठीक। ये राइट हैंड साइड आ गया हमारा। अब आगे देखिए ग नंबर, पाँचवें का ग नंबर ये है, पाँचवें का फलन की घात फलन, तो दोनों पक्षों का लाग लो, आंख मूंद का लाग लो, चैप्टर नंबर फाइव अवकलन समीकरण, ठीक। अवकलन, अवकलन की सवाल है ये, ठीक, अवकलन समीकरण की नहीं, अवकलन की सवाल है, ठीक। तो दोनों पक्षों का लाग लेंगे, उसके बाद लाग लेने के बाद ये दो फलन मिल जाएंगे, फिर अवकलन करेंगे x के सापेक्ष, अवकलन करेंगे, हल करेंगे तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपका वैल्यू मिल जाएगा D Y by D X की वैल्यू, ठीक। बहुत ही अवकलन सरल होता है प्यारे बच्चों, बट आप कितना अच्छे से हल करते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे। अब एफ एक्स बराबर e x plus sine two x का जीरो कामा टू पाई पर उच्चतम तथा निम्नतम मान ज्ञात कीजिए। और यहाँ पर देखिए एफ एक्स बराबर इसका ये क्वेश्चन उतारे, उसके बाद इसका अवकलन किए हैं तो ये आ गया, ठीक। एफ एक्स के उच्चतम मान के लिए एफ डैश एक्स बराबर जीरो, तो यहाँ पर जीरो रखेंगे तो ये मिल जाएगा। फिर यहाँ से हम पक्षांतर करके माइनस वन बाई टू इसका जब वैल्यू रखेंगे तो cos two pi by three आएगा, और इसके मान कितने कितने हो सकते हैं, टू एक्स के ये हो सकते, ये हो सकते, ये हो सकते हैं, यानी एक्स के इतने मान हो सकते हैं जो ये किससे बिलोंग कर सकता है, जीरो और टू पाई के बीच। अब एफ डैश एक्स बराबर minus four sine two x और इस तरीके से हल करेंगे तो ये हाँ यहाँ पे हमारा वैल्यू मिलेगा। और ठीक, और कुछ इसके वैल्यू यहाँ पर भी हैं, फटाफट यहाँ देखिए स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे, यहाँ तक है और फिर ये कुछ नीचे है। ओके, तो इतनी बड़ी वैल्यू आपको मिलने वाली है। फिर आ जाते हैं अंगा, पाँचवें का अंगा में, पाँचवें के अंगा में आपका छठवें नंबर चैप्टर अवकलन के अनुप्रयोग से है, ये है सन्निकट मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। और यहाँ पे देखो ये पूरा हल करके यहाँ तक आया है, फिर इसलिए x बराबर दो सौ छप्पन तथा डेल्टा x बराबर माइनस वन रखने पर कुछ इस तरीके से ये वैल्यू मिलेगी। फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके <coughs> दोस्तों, अगर इसका Pdf पाना चाहते हैं तो हमारे SKM study Telegram channel पे जाके इसका Pdf डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, यहाँ तक है ये पूरा। अब आगे देखिए, निम्नलिखित में किन्हीं पांच खंडों को हल कीजिए। पांच खंड यहाँ पे देखिए, जो छठवां नंबर क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, जरा ध्यान देना, ये छठवां नंबर प्रश्न है, ठीक। इस छठवें नंबर में पांच खंड करना, छः खंड दिया होगा, ठीक, छः खंड दिया है, पांच खंड आपको करना है। एग्जाम में विशेष ध्यान देना कि पूरा करके चले आए, ठीक। तो ये पहला खंड क ख किया हुआ है, ओके, ख है, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे प्यारे बच्चों। फिर आपका यहाँ तक है ख, यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेंगे। फिर ये देखिए ग है, ये नीचे ग है प्रश्न और इसका उत्तर ये रहा। स्क्रीनशॉट लेते जाइए सभी बच्चे। उसके बाद ये आपका घ है, ठीक, पांच खंड करना है, ये घ है और ये घ का ये नीचे उत्तर यहाँ तक लिखा हुआ है। अब आगे अगले पेज में आपको दिखाते हैं। अब आ जाते हैं अंगा में। अंगा की अगर बात करें तो ये रहा अंगा, ठीक, ये इसका पूरा उत्तर नीचे लिखा हुआ है, कुछ उत्तर यहाँ पर भी है, फटाफट इसको भी स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे, ठीक। अभी समझाने पे आपको डेढ़ घंटे का समय लगेगा प्यारे बच्चों। फिर देखिए च नंबर, क्योंकि इसमें पाँच खंड करने, छः खंड दिया था, तो ये च का आंसर है, छठवें का च, और ये इसका उत्तर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ओके। अब आ जाते हैं सातवें नंबर में। सातवें नंबर में ये आपका सातवें का ये उत्तर है, प्रश्न उत्तर दोनों, ठीक। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। और फिर आठवें का यहाँ पे आ जाते हैं, इनमें से एक खंड करना है, तो आठवें का ख का पहला किया हुआ है, ठीक। देखो आठवां नंबर आपको क्वेश्चन पहले दिखा देते हैं, फिर सॉल्यूशन करवाते हैं प्यारे बच्चों। देखो एक खंड करने हैं, ठीक, एक खंड में चाहे क का पूरा कर दो चाहे ख का पूरा कर दो, ठीक। तो यहाँ पे ख का दोनों किया गया है, आप देखिए जरा, ख का देखिए, ख का पहला नंबर, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, पहला ख का पहला, और यहाँ तक है ख के पहले का, यहाँ तक। अब ये ख का दूसरा है, आठवीं का ख का दूसरा, ये स्क्रीनशॉट लेंगे फटाफट, और इसके बाद ये है, ठीक। फिर नौ नंबर में आ जाते हैं प्यारे बच्चों, नौ में एक खंड करना है, तो क का ये पूरा है, इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, और इस तरीके से यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट लेना है, ओके। स्क्रीनशॉट लीजिए और ये नीचे भी, और फिर आप आ जाइए इधर। ओके, तो चलिए आपको इसी तरीके से अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, ठीक। और ज़्यादा जानकारी के लिए आपको अगर एग्ज़ाम में अच्छा नंबर ले आना है तो हमारे इस नंबर से संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। दस सेट आपको मिलेंगे मात्र अस्सी रुपये में। दो साल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सोल्यूशन आप लेके एग्जाम में नाइन्टी प्लस फोड़ सकते हो, ठीक। आप पढ़ेंगे तो फोड़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे तो नहीं फोड़ पाएंगे, याद रखना। इसलिए आप कोर्स खरीद के मन लगा के आप पूरे ताकत के साथ, पूरी ऊर्जा के साथ, अपनी मेहनत के साथ आ जाइए, मैदान में कूद जाइए। बस आपके पास एक महीने का समय है बस, ठीक। तो दोस्तों अगले वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।